हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी एग्जाम हेल्पर में। तो दोस्तों आप में से काफ़ी लोग ये कमेंट कर रहे हैं, जब से E M R S की आंसर की आउट हुई है उसके बाद में से आपके काफ़ी जो है कमेंट्स आ रहे हैं कि अब हमें इसका रिजल्ट कब तक देखने को मिलने वाला है, हमारी आंसर की आ चुकी है, हमारा पेपर भी हो चुका है, अब जो इसका रिजल्ट है वो कब तक देखने को मिलेगा, फाइनल आंसर की जो है वो कब तक हमें देखने को मिलेगी। तो पूरा कुछ इस वीडियो में जानने वाले हैं, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। और जिसको नहीं मालूम है आंसर की आ चुकी है तो उसको भी मैं यहाँ पर एक बार बता दूंगा कि किस तरीके से आंसर की चेक करनी है, कट ऑफ वगैरह का हमने क्या यहाँ पर वीडियो बनाया है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा, तो वो देख लेना। और रिजल्ट का बताता हूँ कि कब तक आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। चलिए तो देखिए दोस्तों, आप मेरे यूट्यूब चैनल पर चले जाना जिसका नाम है the exam helper. यहाँ पर मैंने दो वीडियो डाले हुए हैं, एक है आपका आंसर की आउट हुई है, अगर नहीं चेक करिए किस तरीके से चेक करना है, गलत क्वेश्चन पर आंसर कैसे रीच करना है तो इसको देख लेना। बाकी कट ऑफ का एक सर्वे वीडियो बनाए तो इसको जरूर देख लेना। और ये जो यूट्यूब चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लेना। और इतनी भी जितनी भी सारी अपडेट्स हैं मैं सारी आपको टेलीग्राम पर डाल देता हूँ। यहाँ पर देखिए जैसे ही आपका आंसर की आई थी तो मैंने उसका लिंक भी डाल दिया था, ठीक है। ये नाम है the exam पर, जाके ज्वाइन कर लो, नीचे डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं किस तरीके से करना है, ठीक है। आंसर की आउट हुई थी और ये एक मैंने गूगल फॉर्म डाला है यहाँ पर, ये यूट्यूब पर पोल करना है आपको। देखिए यूट्यूब जो सेक्शन है यहाँ पर एक कम्युनिटी सेक्शन दिख रहा है आपको, यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर मैंने ढेर सारे पोल करा रखे हैं। जैसे यहाँ पर लैब अटेंडेंट का पोल है, ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं आप कितने मार्क्स आ रहे हैं, नेगेटिव काट के आपको बताना है। ये अकाउंट का है, ये आपका हॉस्टल वार्डन का है, ठीक है, और ये आपका jsa का है, ठीक है। तो अभी ढाई हज़ार वोट हुए तीन घंटे में, तो आप जितने ज़्यादा इस पर वोट कर देंगे उतनी ज़्यादा आपको कट ऑफ का सही अंदाजा लगेगा और जल्द से जल्द हम आपको कट ऑफ बताने की कोशिश करेंगे। तो जितना ज़्यादा हो सके जल्दी जाइए, इसको दोस्तों के साथ शेयर ग्रुप वगैरह में शेयर कर दीजिए स्क्रीनशॉट लेके, और बोलिए कि यहाँ पर जाके आप पोल करें एक बार, जिससे ज़्यादा अमाउंट में हमारे पास डाटा आ पाएगा और ज़्यादा एक्यूरेट हम कट ऑफ का अंदाज़ा लगा पाएंगे, ठीक है। तो कल सुबह तक मैं आपको ये कट ऑफ का वीडियो दे दूंगा जिसमें एक्यूरेट हमें एक आइडिया लग जाएगा कि इतना इतना कट ऑफ जाने वाला है, ठीक है। तो एक बार जाके इस पर पोल आप कर दीजिए, ठीक है। और ये एक गूगल फॉर्म भरवाया है मैंने कि आंसर की के बाद कितना आपका स्कोर बनना है, तो एक नेगेटिव वगैरह सब काट के, तो ये भी टेलीग्राम पर इसका लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके आप ले लेना, ठीक है। तो जाइए जल्दी से इसे ले लीजिए, ओके। दोस्तों बात कर लें कि आपका रिजल्ट कब तक आपको देखने को मिल सकता है, तो दोस्तों बता दूं कम से कम आप तीस दिन तो मान के चलिए कि अभी जैसे आपकी आंसर की आ चुकी है, आज हो रहा है तीन तारीख, तो कम से कम तीस दिन तक आप मान के चलिए आपका रिजल्ट नहीं आने वाला है, क्योंकि ये एक्चुअली में ऑफलाइन एग्जाम हुआ है। दूसरा, यहाँ पर अगर ऑनलाइन एग्जाम होता तो यहाँ पर थोड़ा सा जो हम कह सकते हैं रिक्रूटमेंट फास्ट हो सकती थी, बट ऑफलाइन एग्जाम है तो कॉपी चेक करने में थोड़ा टाइम लगता है, उसके डाटा को बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। ऑनलाइन में क्या होता है, आपने पेपर सबमिट किया, ऑटोमेटिक वहाँ पर डाटा बन के आ चुका आ जाता है कितनी क्या लिस्ट है। यहाँ पर पर ऑफलाइन होता है तो हाथ से टाइप करना पड़ता है पूरा, कितना क्या स्कोर है, कितना नेगेटिव गया, कितना मार्क गया, तो उसमें थोड़ा प्रोसेस में टाइम लगता है। बट अगर फिर भी हम एक एवरेज टाइम देखें तो मिनिमम तीस से लेकर पैंतालीस दिन किसी भी रिजल्ट को आने में लगते हैं। तो अगर तीस दिन लेके चलें तब भी आपका जो रिजल्ट है वो आपको फरवरी पंद्रह या उससे पहले देखने को मिल सकता है। जनवरी के महीने में किसी भी हालत में आपको रिजल्ट देखने को नहीं मिल सकता। अगर ऐसा हो सकता है कि रिक्रूटमेंट बहुत ही फास्ट मोड में हो, मिशन मोड में हो रही है, तो आपको जनवरी के मंथ में रिजल्ट देखने को मिल सकता है। नहीं तो जो आपका रिजल्ट है वो आपको फरवरी की स्टार्टिंग में ही देखने को मिलेगा या फरवरी एंड तक भी ये जा सकता है। ठीक है, बात कर ले फाइनल आंसर की कब आएगी, तो फाइनल आंसर की जैसे ही ये छः तारीख तक क्वेश्चन रेज हो जाएंगे, इसके कुछ दिनों के बाद आपको फाइनल आंसर की देखने को मिलेगी। हो सकता है जब आपका रिजल्ट आए उससे थोड़े दिन पहले ही आपको आंसर की आपको देखने को मिले फाइनल आंसर की। तो ये मैंने आपके सारे डाउट क्लियर कर दिए। बाकी पोल वगैरह कंडक्ट और गूगल फॉर्म जरूर भर देना जाके। कोई भी डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।